हेलो बच्चों, कैसे बेटा? मैं हूं अर्जुन, आपका मैथमेटिक्स मेंटर, और pw के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा आज हम trigonometry का सेकंड लेक्चर कंटिन्यू करने वाले हैं। तो I hope सब लोगों ने trigonometry का फर्स्ट लेक्चर देखा होगा और जो भी मैंने आपको ट्रिक्स बताए थे वो आप सबको क्लियर है और सबको वो रेशियोज और वो sides कैसे आइडेंटिफाई करने हैं राइट एंगल ट्रायंगल में वो एकदम क्लियर होगा। तो फिर आज का लेक्चर स्टार्ट करते बेटा। तो एक बार क्विकली रिकैप करते हैं। हमने प्रीवियस क्लास में इंट्रोडक्शन टू trigonometry देखा था, then terms related to right angle triangle, then trigonometric ratios और प्रैक्टिस सेट 8.1 कंप्लीट किया था हमने प्रीवियस क्लास में। तो आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं सर? तो बेटा आज की क्लास में हम देखने वाले कि Relation Among Trigonometric Ratios. तो जो रेशियोज हमने देखे थे sine theta, cos theta, tan theta, उनमें रिलेशन क्या होता है। अगर कॉम्प्लीमेंट्री angles की हम बात करें तो उसके साथ उसका रिलेशन क्या बनता है। Then trigonometric ratios for standard angles, जैसे साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है, 30 की वैल्यू क्या है, 45 की वैल्यू क्या है, वो पूरा टेबल आज की क्लास में हम देखने वाले हैं, ठीक है। Then important equations क्या होते हैं trigonometry में, और उसके बाद प्रैक्टिस सेट 8.2 आज की क्लास में हम कवर करने वाले हैं, ठीक है बेटा। तो चलो कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले relation among trigonometric ratios of complementary angles actually, तो यहां पे मैं ऐड करता हूं trigonometric ratios of complementary angles. Complementary angles का मतलब क्या होता है मैं समझाता हूं आपको दो मिनट को। कॉम्प्लीमेंट्री angles, अब देखो कॉम्प्लीमेंट्री angles आपने इसके पहले सुना तो होगा एटलीस्ट। ऐसे दो angles जिनका सम 90 डिग्री आता है उन angles को हम बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री angles, राइट। ये तो आपने सुना होगा बेटा, राइट। तो अब देखो यार एक राइट एंगल ट्रायंगल अब मैं यहां पे अगर मैं कंसिडर करता हूं, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट। इसके अंदर हमें पता है कि suppose this is A B and C, then B is 90 degree, right. तो ये जो एंगल है, ये दो angles होते हैं एक्यूट एंगल, एंगल ए और एंगल सी। तो मान लो यार इसको अगर हम थीटा बोलेंगे तो हमें पता है दोनों का सम तो 90 होता है, तो ये कितना हो जाएगा फिर, ये हो जाएगा बेटा 90 माइनस थीटा, है ना। अब कुछ लोग बोलेंगे कैसे सर, अरे सिंपल है ना, देखो दोनों का सम अगर 90 है बेटा तो ये अगर 50 है तो ये कितना होगा, 40 ही होगा ना, बराबर। बट ये 40 आया कैसे, ये 40 कैसे आया, देखो 90 माइनस 50 है ना। मतलब हम क्या करेंगे, 90 में से अगर इस एंगल को माइनस करेंगे तो ये एंगल बचेगा ना, बराबर, क्योंकि दोनों का सम 90 डिग्री है, इसलिए एक एंगल अगर थीटा होगा तो दूसरा ऑब्वियसली क्या होगा बेटा, दूसरा ऑब्वियसली होगा 90 माइनस थीटा। मतलब 90 में से एक जो एंगल हमें पता है उसको माइनस करो तो दूसरा मिल जाएगा। यहां तक क्लियर है। तो अब देखो इन angles को हम बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री angles. कॉम्प्लीमेंट्री क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन दोनों का सम होता है 90 डिग्री। अब ये कॉम्प्लीमेंट्री angles के साथ हम trigonometric ratios में रिलेशन देखते हैं, ठीक है। तो चलो फटाफट यहाँ पे मैं कुछ trigonometric ratios लिखता हूं। अब आपको ये तो क्लियर होगा साइन थीटा का मतलब क्या होता है, ये रेशियोज आपको अभी लर्न है, आपको नींद से भी उठाएंगे तो भी आप sine theta, cos theta, tan theta के रेशियोज बता सकते हैं ना। चलो तो साइन थीटा क्या होता है? ओल्ड हरी, याद है ना, old Hari means opposite upon hypotenuse. तो थीटा यहां पे है तो इसके लिए अपोजिट कौन है? बीसी है, तो लिखो यहां पे बीसी। अब ये लिखने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, आपकी इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि डायरेक्ट साइन थीटा तो अपोजिट साइड मतलब बीसी अपॉन हाइपोटेनस मतलब कौन है? हाइपोटेनस तो यहां पे फिक्स होता है तो ये मैं लिख के रखता हूं अपॉन हाइपोटेनस। तो हाइपोटेनस कौन है बेटा यहाँ पे? हाइपोटेनस इज एसी। तो साइन थीटा हमें मिल गया। चलो यहाँ पे कॉस थीटा फाइंड आउट करते हैं। कॉस थीटा क्या होता है बेटा? एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनस। तो थीटा के लिए एडजेसेंट साइड कौन सी है? एबी, और हाइपोटेनस तो वही रहेगा AC. Clear. Then the third ratio is tan theta. Third ratio is tan theta. तो tan थीटा का मतलब क्या होता है बेटा? अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, है ना, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। अगर थीटा को हम कंसिडर कर रहे हैं तो अपोजिट साइड तो बीसी है, opposite side is BC and the adjacent side is AB, right. तो हमने थीटा के रिस्पेक्ट में कुछ रेशियोज यहां पे लिखे हुए, साइन, कॉस एंड टैन। अब हम इस एंगल को कंसिडर कर, करते हैं, ये थीटा तो ये 90 माइनस थीटा, मतलब इसके कॉम्प्लीमेंट्री एंगल को कंसिडर करके अब हम सेम रेशियोज में यहां पे लिखता हूं और फिर हम देखेंगे उनमें रिलेशन क्या है, ठीक है। तो देखो अब मैं इधर साइन 90 माइनस थीटा लिखता हूं तो देखते हैं क्या फर्क पड़ता है या फिर क्या रिलेशन है उनमें। बेटा इस एंगल को अगर हम कंसिडर करेंगे और मुझे साइन का रेशियो लिखना है तो इस एंगल के लिए अपोजिट साइड तो ए बी हो जाएगी, तो साइन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा? A B, opposite upon hypotenuse, hypotenuse तो सेम ही रहेगा, right. Similarly cos 90 minus theta क्या होगा बेटा, क्योंकि अभी हम ये वाला एंगल कंसिडर कर रहे हैं, समझ में आ रहा है ना, तो ये एंगल अगर कंसिडर कर रहे हैं तो मुझे कॉस का रेशियो लिखना है, तो कॉस होता है बेटा एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, तो इसके लिए एडजेसेंट तो बीसी हो जाएगा और हाइपोटेनस तो सेम ही रहेगा एसी। क्लियर। देन अब आता है बेटा tan theta, tan 90 minus theta, actually 90 minus theta. तो tan का रेशियो क्या होता है? अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो इसके लिए अपोजिट साइड है एबी और एडजेसेंट साइड है बीसी, तो यहां पे लिखेंगे बेटा एबी अपॉन बीसी, ठीक है। देखो मैंने थीटा के रिस्पेक्ट में तीन रेशियोज लिखे और 90 माइनस थीटा को कंसिडर करके मैंने तीन रेशियोज लिखे, वही सेम रेशियोज। अब देखना है हमें रिलेशन क्या बनता है इन दोनों के बीच में। तो देखो यार मुझे यहां पे ये दोनों सेम दिख रहे है ना, आपको भी दिख रहे होंगे, देखो ये दोनों सेम है। राइट साइड देखो BC upon AC, BC upon AC, ओहो राइट साइड सेम है तो क्या इसका मतलब ये हो सकता है कि लेफ्ट साइड भी सेम है? ऑब्वियसली यार, किसी इक्वेशन के अगर राइट साइड आरएचएस अगर सेम है तो एलएचएस भी सेम ही होता है, बराबर। तो यहां से मुझे एक रिलेशन तो मिल गया यार, यहां से एक रिलेशन क्या मिला कि sine theta is equals to cos 90 minus theta होता है। हमने प्रूव किया यहां पे, देखो आपके सामने रिजल्ट है, साइन थीटा और कॉस 90 माइनस थीटा, ये दोनों रिजल्ट, मतलब ये दोनों जो है ये रेशियोज इक्वल है। तो sine theta is equal to cos 90 minus theta हम बोल सकते हैं, राइट। और ऐसा कोई पेयर मिल रहा है कि आपको? देखो फटाफट एक बार, हाँ ये भी दिख रहा है सेम, है ना। तो यहां पे मैं ऐसा बोल सकता हूं cos theta is equal to sine 90 minus theta, बोल सकता हूं कि नहीं? बिल्कुल बोल सकते हैं। तो यहां पे लिखेंगे बेटा cos theta is equal to होता है sine 90 minus theta. Okay sir, और कुछ रिलेशन मिलता है? यहां पे कुछ मिलता है? नहीं, यहां पे तो कुछ नहीं मिल रहा है। ओके, तो A B upon B C, ठीक है ठीक है। तो sine 90 minus theta is equal to cos theta and cos 90 minus theta is equal to sine theta, ये वाला रिलेशन तो हमें यहाँ पे मिल गया। मतलब ये जो एंगल है बेटा, ये थीटा एंड ये ये थीटा एंड ये 90 माइनस थीटा, मतलब थीटा और 90 minus theta are the complementary angles, right. तो कॉम्प्लीमेंट्री angles को अगर हम कंसीडर करेंगे तो हमें ये रिलेशन मिलते हैं sine theta is equal to cos 90 minus theta और cos theta is equal to sine 90 minus theta, ये हमें रिलेशंस यहाँ पे मिल गए, ठीक है। और कोई रिलेशन मिलता है क्या देखते हैं एक बार। टैन का रिलेशन किसी के साथ है तो टैन का रिलेशन किसी के साथ तो नहीं दिख रहा है मुझे, बट यहाँ पे और एक रिलेशन मैं बना सकता हूँ। कैसे देखो, अभी मैं एक काम करता हूँ यार, यहाँ पे ना sine theta upon cos theta करके तो देखता हूँ ना क्या मिलता है, है ना। मेरे पास साइन थीटा क्या है बेटा, साइन थीटा है बीसी अपॉन एसी। अब ये कॉम्प्लीमेंट्री का रिलेशन नहीं होगा बट कुछ ना कुछ तो रिजल्ट मिलेगा यहां से। बीसी अपॉन एसी में ऐसे लिख रहा हूं बेटा, देखो बीसी अपॉन एसी, और कॉस थीटा क्या है, AB upon AC. Cos theta क्या है बेटा, AB upon AC, correct. अब देखो यार ये एसी एसी जो है ना, ये एसी एसी डिवाइड में तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, फिर मेरे पास क्या आएगा यहाँ पे, यहां पे बचेगा बेटा मेरे पास BC upon AB, correct, BC upon AB बच गया। तो देखो यहाँ पे बीसी अपॉन एबी क्या है, बीसी अपॉन एबी यहाँ पे क्या है, बीसी अपॉन एबी यहाँ पे tan theta है। तो क्या मैं इसको tan theta लिख सकता हूं? यस लिख सकते हैं, है ना। तो यार और एक नया फॉर्मूला हमें मिला यहाँ पे कि sine theta upon cos theta is equal to क्या हो रहा है, tan theta. देखो आपके सामने ही रिजल्ट है, ये साइन थीटा और कॉस थीटा को अगर डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलता है, tan theta. तो नया और एक रिजल्ट मुझे यहां पे मिल गया बेटा, sine theta upon Cos theta is equal to क्या होता है, टैन थीटा, ठीक है। तो ये रिजल्ट भी आपको यहाँ पे याद रखना है। क्लियर बेटा, सबको क्लियर है? चलो, तो हमने कॉम्प्लीमेंट्री angles में trigonometric ratios में रिलेशन देखा, तो sine theta is equal to cos 90 minus theta होता है और cos theta is equal to sine 90 minus theta होता है। Then और एक रिलेशन हमने देखा, भले कॉम्प्लीमेंट्री का नहीं है, but sine theta upon cos theta equal to क्या होता है, टैन थीटा। मतलब साइन कॉस और टैन में हमें रिलेशन मिल गया, राइट। तो I hope ये सबको क्लियर होगा, ये जो रिलेशन हमने देखे हैं ये सबको क्लियर है, ऐसा मैं एज्यूम कर रहा हूं और फिर आगे बढ़ता हूं, ठीक है बेटा। चलो अब देखो trigonometric ratios for standard angles, मतलब हमें साइन कॉस टैन इनके angles के वैल्यूज फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। जैसे जीरो डिग्री की वैल्यू क्या होगी, थर्टी की वैल्यू क्या होगी, फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होगी, ये सब हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, ये सब फाइंड आउट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा और कुछ रेशियोज के बारे में बता देता हूं। भले नाइन्थ स्टैंडर्ड में आपको उसका ज्यादा काम नहीं है, बट टेंथ स्टैंडर्ड में वो आने वाले हैं। तो देखो जैसे साइन कॉस और टैन हमने पढ़े ना, तो वैसे ही और तीन रेशियोज होते हैं, वो कौन से हैं? वो तीन रेशियोज मैं आपको एक बार बता ही देता हूं। एक होता है कोसेक थीटा, दूसरा होता है सेक थीटा और तीसरा होता है बेटा कॉट थीटा, राइट। अब ये कोसेक का क्या रिलेशन है साइन के साथ? कोसेक साइन का रेसिप्रोकल होता है। सेक का क्या रिलेशन है? सेक कॉस का रेसिप्रोकल मतलब उल्टा होता है, और कॉट का रिलेशन टैन के साथ है, ये उल्टा होता है, ठीक है। तो ये फॉर मोर इंफॉर्मेशन है, यहां पे लिख सकते हैं for more information, for more information. Clear बेटा? और थोड़ा सा इसको मैं बता देता हूं। देखो साइन थीटा को अगर हम रेसिप्रोकल लेंगे, उसका मतलब वन बाई साइन थीटा करेंगे तो हमें एक रेशियो मिलता है कोसेक थीटा। अगर वन बाई कॉस थीटा करेंगे तो हमें सेक थीटा मिलेगा, वन बाई टेन थीटा करेंगे तो कॉट थीटा मिलेगा। मतलब क्या सर? अब देखो जैसे साइन थीटा क्या है बेटा, यहाँ पे बीसी बाई एसी है, इसको अगर मैं एसी बाई बीसी लिखूंगा तो मुझे एक नया रेशियो मिलेगा और वो रेशियो क्या रहेगा, कोसेक थीटा। इसको अगर मैं उल्टा करूंगा तो मुझे मिलेगा सेक थीटा, इसको उल्टा करेंगे तो हमें मिलेगा यहाँ पे टैन थीटा। क्लियर बेटा, यहां तक सबको क्लियर है? तो ये भी थोड़ा सा मैंने बता दिया कि और भी तीन रेशियोज है जो कि हमें टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ने हैं, ठीक है। तो चलो आगे बढ़। तो बच्चों अब आता है trigonometric ratios for standard angles, मतलब साइन कॉस टैन ये जो रेशियोज है इनके angles के वैल्यूज क्या होंगे, जैसे zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree और ninety degree, these are the standard angles और इनके वैल्यूज क्या होंगे। तो बेटा इसके लिए हम एक शॉर्टकट देखने वाले, एक ट्रिक देखने वाले हैं और उस ट्रिक को यूज करके आप किसी भी रेशियो की, किसी भी एंगल की वैल्यू फटाफट बता सकते हैं। तो चलो एक बार यहाँ पे वो शॉर्ट ट्रिक हम देखते हैं कि कैसे हम करने वाले हैं।
यहाँ पे हम ऐसा एक टेबल बना लेते हैं और पूरा का पूरा टेबल आप खुद बना सकते हैं। मतलब एग्जाम के टाइम पे अगर आपको लर्न भी नहीं है तो ये पूरा का पूरा टेबल आप खुद बना सकते हैं, तो इसलिए रट्टा मारने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। देखो अब यहाँ पे हमारे पास रेशियोज कितने हैं, तीन रेशियोज अभी फिलहाल। तो पहला रेशियो है सपोज साइन, देन आता है कॉस और उसके बाद है टैन, और उसकी एंगल से zero degree, then thirty degree, then उसके बाद आएगा forty five degree, then it is sixty degree and then ninety degree, right. तो साइन जीरो डिग्री की वैल्यू क्या है, कॉस 45 की वैल्यू क्या है, टैन 60 की वैल्यू क्या है, किसी भी रेशो, इन तीनों में से किसी भी रेशो के किसी भी एंगल की वैल्यू आप फटाफट यहां पे बता सकते हैं इस टेबल को कंप्लीट करने के बाद। तो इसके लिए शॉर्ट ट्रिक क्या है सर? बेटा शॉर्ट ट्रिक ये है कि आपको क्या करना है, अब ये वन टू थ्री, अब देखो जीरो है, ठीक है, तो zero one two three four बस नंबर्स लिखो यहाँ पे, zero one two three and four numbers लिख, इतना तो कर सकते हैं, राइट। उसके बाद क्या करेंगे आप, उसके बाद सबको फोर से डिवाइड करो, कर सकते हैं सर, बहुत आसान है, सबको फोर से डिवाइड करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद कुछ नहीं करना है, बस आपको यहां पे सबको स्क्वायर रूट देना है, तो सबको स्क्वायर रूट दे दिया, ये भी तो कर सकते हैं, कौन सी बड़ी बात है, हाँ सर बिल्कुल कर सकते हैं। ये देखो इतना किया। अब एक काम करते हैं यार, अब इन रूट्स को हम क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, और सिंप्लीफाई करके जो भी हमारा आंसर आता है वो यहां पे लिख देंगे। अब देखो यार, जीरो बाय एनी नंबर क्या होता है, zero by any number is zero, right. तो ये रूट के अंदर जीरो आ रहा है और जीरो का स्क्वायर रूट भी तो क्या होता है, जीरो ही होता है। इसका मतलब साइन जीरो डिग्री की वैल्यू क्या है बेटा, जीरो है, वैल्यू हमें मिल गई। अब नेक्स्ट देखो वन बाई फोर है, इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो ये वन बाई टू आएगा, तो रूट के अंदर वन बाई टू है तो ऊपर जो वन है उसका स्क्वायर रूट लेंगे तो वन ही आएगा, बट ये जो टू है ये स्क्वायर रूट के बाहर नहीं निकल सकता, तो इसका मतलब सॉरी, तो यहां पे बेटा देखो मैंने गड़बड़ कर दिया, ये वन बाई फोर है, इसका स्क्वायर रूट अगर लेंगे तो क्या होगा बेटा, वन बाई फोर का स्क्वायर रूट अगर लेंगे तो वन बाई टू आएगा, क्लियर। तो साइन थर्टी की वैल्यू क्या है बेटा, वन बाई टू है, राइट। यहां पे सिंप्लीफाई करेंगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, राइट। तो ये जो ऊपर वन है उसका स्क्वायर रूट लेंगे तो वन आएगा, बट नीचे जो टू है वो रूट के बाहर नहीं निकल सकता, तो ये रहेगा रूट के अंदर एज इट इज। मतलब साइन फोर्टी फाइव कितना है, वन बाई रूट टू। अब आते हैं यहाँ पे, देखो ऊपर थ्री है, रूट के बाहर नहीं निकल सकता, नीचे फोर है, फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है, टू होता है, तो रूट के बाहर निकल जाएगा। मतलब साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या है बेटा, रूट थ्री बाई टू है। देन आता है ये फोर बाई फोर तो वन होता है, और स्क्वायर रूट ऑफ वन क्या होता है, वन ही होता है। मतलब साइन के सारे के सारे angles के वैल्यू हमें मिल गई, बराबर। तो यार अब साइन के वैल्यू तो मिल गए, फिर कॉस के लिए क्या करें, कॉस के लिए कुछ नहीं करना है बेटा, बहुत सिंपल है, इसी को बस उल्टा लिखो, मतलब यहां से स्टार्ट करो, वन को यहां पे लिखो, मतलब कॉस जीरो की वैल्यू क्या है one, then root three by two को यहां पे लिखो, देन उसके बाद हम लिखेंगे one by root two, then उसके बाद आएगा वन बाई टू और उसके बाद आएगा बेटा यहाँ पे जीरो। बन गए कॉस के सारे के सारे एंगल के वैल्यू। क्या किया हमने, साइन के वैल्यूज लिखे, बस उसको उल्टा लिखा तो हमें कॉस के वैल्यूज मिल गए, बराबर। अब बारी आती है टैन की। अब टैन के लिए क्या करेंगे सर, बेटा एक रिलेशन मैंने आपको बताया था, साइन कॉस और टैन में क्या रिलेशन होता है, बताओ फटाफट चैट बॉक्स में। तीनों का एक फॉर्मूला मैंने बताया था, याद है सबको? चैट बॉक्स में लिखो फटाफट, साइन कॉस और टैन का एक फॉर्मूला क्या था जहां पे तीनों को हम कोरिलेट कर सकते हैं। तो बेटा टैन इज इक्वल टू क्या होता है, tan theta is equal to होता है sir sine theta upon cos theta. Very good, है ना। तो यार इसका मतलब अगर मुझे tan theta की वैल्यू चाहिए तो मैं क्या करूंगा, साइन थीटा को कॉस थीटा से डिवाइड कर दूंगा, सिंपल। तो यहां पे देखो साइन थीटा मतलब साइन जीरो की वैल्यू मेरे पास है, कॉस जीरो की वैल्यू भी मेरे पास है। तो यार sine zero upon cos zero करेंगे तो tan जीरो मिलेगा ना, यस। तो जीरो बाय वन करेंगे तो आंसर आएगा जीरो, तो tan जीरो की वैल्यू जीरो है। अब इसको इससे डिवाइड करो, हर एक वैल्यू को अब हम डिवाइड करते जाएंगे तो हमें tan के angles के वैल्यू मिलेंगे। अब ये वन बाई टू और रूट थ्री बाई टू, तो टू टू तो कैंसिल हो जाएगा डिवाइड करने के बाद, तो क्या बचेगा, ऊपर वन है और नीचे क्या है, रूट थ्री। सिमिलरली यहाँ पे root two root two cancel, तो one by one, one by one मतलब तो वन ही होता है सर। ये टू टू कैंसिल, तो ऊपर रूट थ्री है नीचे वन, तो रूट थ्री बाई वन मतलब रूट थ्री होता है, क्योंकि डिनोमिनेटर में वन नहीं लिखा तो भी चलता है। अब ये वन बाई जीरो क्या होगा, अरे any number divided by zero is not define. तो बन गया हमारा पूरा का पूरा टेबल। इसको थोड़ा स्ट्रेट लाइन में लिखता हूं, ये वन है, ये रूट थ्री है and this is not define. तो पूरा का पूरा टेबल हमें मिल गया यहाँ पे, किसी भी रेशियो को रट्टा मारने की जरूरत नहीं बेटा। फिर से एक बार बता दूं, zero, thirty, forty five, sixty, ninety sequence में याद रखेंगे, साइन कॉस टैन ये भी याद हो जाता है, then zero by four, one by four, two by four, three by four, four by four, right. फिर सबको स्क्वायर रूट देंगे, बस स्क्वायर रूट को सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको साइन के सारे के सारे वैल्यूज मिल जाएंगे। एक बार अगर साइन के वैल्यू मिल जाते हैं तो उनको उल्टा लिखेंगे तो कॉस के वैल्यूज मिलेंगे, देन साइन अपॉन कॉस करेंगे तो टैन के वैल्यूज मिलेंगे। तो ये रहा आपका टेबल एकदम सिंपल तरीके से। तो आई होप सबको ये टेबल अभी पता है कि कैसे बनाते हैं। देखो अभी इनिशियली आपको ये वैल्यूज लर्न करने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, तो लर्न करना भी नहीं है। जो ट्रिक मैंने आपको यहाँ पे बताया है, अगर एग्जाम में इसके ऊपर कोई क्वेश्चन आता है तो फटाफट लास्ट वाले पेज पे पूरा का पूरा टेबल बना दो और जो वैल्यू चाहिए वो उठा के आप उसमें डाल सकते हैं। क्लियर बेटा? बाद में धीरे धीरे आपको ये सब लर्न हो जाएगा, बट अब कोई गड़बड़ नहीं, कोई घाई नहीं है। आप पूरा टेबल बैक साइड वाला जो पेज है वहां पे बना दो और अगर कोई क्वेश्चन आता है तो उसमें वो वैल्यू आप यूज कर सकते हैं। क्लियर बेटा? तो चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस हम सॉल्व करते हैं, फिर देखते हैं इंपॉर्टेंट इक्वेशंस इन trigonometry. अब देखो यार, trigonometry में ना कुछ इंपॉर्टेंट इक्वेशंस है जिसको हम एज अ फॉर्मूला यूज करते हैं। तो जैसे कि देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, और यहां पे मेरे पास this is A B C, A B C है, ठीक है। अब देखो अगर इसको मैं थीटा कंसिडर करूंगा, इसको भी कर सकते हैं या फिर इसको भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे मैं साइन और कॉस की वैल्यूज यहां पे लिखता हूं, ठीक है। फिर आपको एक रिलेशन बता दो। देखो बताओ यार साइन थीटा क्या आएगा यहाँ पे, आप भी बता सकते हो, अभी आपको भी पता है साइन थीटा क्या आएगा बेटा। साइन थीटा मतलब होता है sir opposite upon hypotenuse, means A B upon AC होता है सर। देन बताओ यार कॉस थीटा क्या होगा, कॉस थीटा क्या होता है, cos theta is equal to adjacent upon hypotenuse. तो एडजेसेंट क्या है यहाँ पे, बीसी है, हाइपोटेनस कौन है यहाँ पे, एसी है, है ना। तो एक काम करते यार, एक काम करते, मुझे ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है ना, इसमें एक रिलेशन पता है। एक रिलेशन क्या पता है, अगर इस राइट एंगल ट्रायंगल में मैं Pythagoras theorem लगाता हूं ना, तो मुझे एक बहुत बढ़िया एक रिलेशन पता है। वो रिलेशन क्या है कि परपेंडिकुलर sides का अगर हम एडिशन करेंगे, स्क्वायर का एडिशन अगर करेंगे, तो हमें मिलता है हाइपोटेनस के स्क्वायर, वो इक्वल होता है हाइपोटेनस के स्क्वायर के। तो देखो यार A B square plus B C square equal to क्या होता है, ए सी स्क्वायर। तो यहां पे लिखते बेटा in triangle, in triangle A B C, angle A B C is equal to होता है 90 डिग्री, होता है मतलब यहां पे है, राइट। तो Pythagoras theorem अगर लगाएंगे तो बेटा क्या आएगा यहाँ पे, A B square plus B C square is equal to A C square. ये तो क्लियर होगा सबको, यहाँ पे Pythagoras theorem लिखेंगे, राइट। यार ये रिलेशन तो हमें पता है, ठीक है। फिर एक काम करते हैं यार, इसको अगर मैं डिवाइड करूं ना, इसको अगर मैं डिवाइड करूं एसी स्क्वायर से तो क्या होता है देखते हैं ना। ऐसे मैं कर रहा हूं, कुछ रिजल्ट मिलता है क्या देखते हैं। डिवाइड बाय एसी स्क्वायर है ना, थ्रू आउट हम डिवाइड कर रहे हैं एसी स्क्वायर से, तो ये बनेगा बेटा A B square upon AC square plus B C square upon AC square is equal to AC square upon AC square, right. तो देखो यार A B square upon AC square जो है यार, ए बी अपॉन ए सी, ये देखो यहां पे मैं लिखता हूं लगे तो इक्वेशन वन और this is equation two. A B upon A C तो साइन थीटा है और यहाँ पे ए बी अपॉन ए सी का स्क्वायर है, तो क्या मैं इसका स्क्वायर लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहां पे लिखेंगे बेटा साइन थीटा का स्क्वायर, ऐसे लिखो पहले, ठीक है। देन बी सी ए सी क्या है, बी सी ए सी तो कॉस थीटा है, तो यहां पे लिख सकते बेटा कॉस थीटा का स्क्वायर, और ये AC square upon AC square तो कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर यहाँ पे वन आएगा, बराबर ना। और यहाँ पे हम रेफरेंस देंगे कि हमने वन और टू से ये रिलेशंस यहाँ पे उठाए हैं, फ्रॉम वन एंड टू, है ना, वन से ये वाला और टू से ये वाला, ठीक है, ये साइन और कॉस। अब देखो साइन थीटा का स्क्वायर, trigonometric ratios में अगर हम उसका स्क्वायर लिखते हैं तो साइन थीटा का स्क्वायर, इसका मतलब क्या होता है, इसको हम ऐसे लिखते हैं साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। एक गलती यहाँ पे स्टूडेंट कर सकते हैं, अभी आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में, इसलिए ये बेसिक बताना जरूरी है बेटा। साइन थीटा का स्क्वायर इसका मतलब कभी भी ऐसा नहीं होता, ये गलत है, है ना, ये ऐसे नहीं लिखते। तो इधर मैं लिख के देता हूं साइन थीटा का या फिर साइन थीटा का whole square is equals to होता है, यहां पे लिखते स्क्वायर, यहां पे साइन के बाद तुरंत स्क्वायर लिखो, ना कि ऐसे साइन थीटा का स्क्वायर, ये गलत है, ये वाला गलत है, ठीक है, नॉट इक्वल टू लिखा है मैंने यहाँ पे, तो वो गलत है, पहला वाला करेक्ट है, ठीक है। स्क्वायर कहाँ पे देना है, साइन के तुरंत बाद देना है, यहाँ पे थीटा के ऊपर नहीं देना, तो थीटा के ऊपर अगर देंगे तो वो अलग हो जाएगा। होल स्क्वायर का मतलब होता है साइन के तुरंत बाद यहाँ पे स्क्वायर देना, ठीक है। तो साइन स्क्वायर थीटा प्लस यहाँ पे मिल रहा है बेटा cos square theta is equal to one, and this is one of the important identity which we are going to use in this topic, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है जो कि हम टेंथ स्टैंडर्ड में भी यूज करने वाले हैं, ठीक है। ये बहुत बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है और इसी से और दो आइडेंटिटीज हमें टेंथ स्टैंडर्ड में आने वाले हैं। क्लियर बेटा? तो यहाँ पे ये आइडेंटिटी अभी आपको एज अ फॉर्मूला लर्न करनी है। Sine square theta plus cos square theta equal to क्या होता है, वन होता है। क्लियर बेटा? ये मैंने आपको इसका प्रूफ भी बता दिया कि कहां से आया, कैसे आया, राइट। आपको प्रूफ कोई नहीं पूछेगा एग्जाम में, बस आपको ये फाइनल रिजल्ट याद रखना है कि sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। तो इसी से और एक दो आइडेंटिटीज हम डिराइव कर सकते हैं। क्या, कौन सी आइडेंटिटी डिराइव कर सकते हैं, देखो तो ये ए साइन स्क्वायर थीटा अगर मुझे चाहिए तो क्या मिलेगा बेटा, one minus cos square theta. Sine square theta is equal to one minus cos square theta. अगर मुझे यहां से कॉस स्क्वायर थीटा चाहिए तो क्या मिलेगा बेटा, one minus sine square theta. समझ में आया? तो ये दोनों आइडेंटिटीज भी आपको याद रखने हैं। वैसे तो इसी से डिराइव हो जाते हैं, बट जब कभी जरूरत पड़ती है तब हम, हम इन दोनों को भी यूज करने वाले हैं। क्लियर बेटा, सबको समझ में आया? तो this is the important equation in trigonometry in your ninth standard. Tenth standard में और दो आइडेंटिटीज आने वाले हैं और वो इसी का यूज करके हम उसको उनको प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते बेटा, अब आते हैं क्वेश्चन पे। In the following table a ratio is given in each column, find the remaining two ratios in the column and complete the table. अब क्या बोल रहे हैं पता है आपको, एक टेबल दिया है यहाँ पे, जैसे साइन थीटा दिया है, है ना, साइन थीटा के आपको कुछ वैल्यूज गिवन है, देन कॉस थीटा की वैल्यूज गिवन है, देन टैन थीटा की वैल्यूज गिवन है, राइट। तो आपको जैसे मान लो अभी यहाँ पे कॉस थीटा अगर गिवन है तो साइन थीटा फाइंड आउट करना है और टैन थीटा फाइंड आउट करना है। यहाँ पे साइन गिवन है तो कॉस फाइंड आउट करना है, टैन फाइंड आउट करना है। साइन गिवन है तो कॉस फाइंड आउट करो, टैन फाइंड आउट करो, है ना। एक रेशियो आपको गिवन होगा, बाकी के दो फाइंड आउट करने हैं। कैसे करेंगे? एक्चुअली यहाँ पे वैसे देखा जाए तो हमारे पास दो मेथड्स हैं, है ना। तो मैं दोनों भी मेथड आपको बता दूं, डोंट वरी। तो वन बाय वन करते बेटा, तो सबसे पहले कौन सा लेना है, कोई भी ले सकते हैं, जैसे साइन का ये वाला ले लेते या फिर कॉस का ले लेते। कॉस थीटा अगर हमें पता है thirty five by thirty seven है तो फिर उससे साइन और टैन फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो चलो फटाफट करते हैं। देखो आपको यहाँ पे कॉस थीटा सपोज गिवन है तो मैं यहाँ पे लिखता हूं बेटा Cos theta is equals to, cos theta is equals to क्या गिवन था हमें, thirty five by thirty seven, thirty five by, ये क्वेश्चन ही लिख रहा हूं मैं पहले, और यहां से हमें क्या फाइंड आउट करना है फिर, sine theta is equals to क्या आएगा और tan theta is equals to क्या आएगा। अब उस टेबल का हमें यहाँ पे कुछ काम नहीं है, ठीक है, मैंने वो लिख लिया है यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा था। अब ध्यान से सुनना है बेटा, इसको हम दो मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। एक मेथड है हमारी ट्रायंगुलर मेथड, मतलब ट्रायंगल का यूज करके, and the second method is identity वाली इक्वेशन जो हमने देखा था उस इक्वेशन का यूज करके भी हम ये सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले मैं आपको ट्रायंगुलर मेथड बताता हूँ, ठीक है, एक ही क्वेश्चन बताऊंगा बट बहुत अच्छे से बताऊंगा, बाकी सब आपको करना है फिर, ठीक है, कर सकते हैं ना। चलो तो अभी ध्यान दो बेटा, इसको मैं मेथड वन से बताता हूं आपको, मेथड वन और मेथड टू दोनों भी बताता हूं। देखो मेथड वन जो है, जो कि है ट्रायंगुलर मेथड, इसमें क्या करेंगे हम, एक राइट एंगल ट्रायंगल कंसीडर करते हैं। This is right angle triangle, ये है हमारा A B C, suppose this is A B C, A B and C, ठीक है। तो यार यहां पे अगर मैं थीटा कंसीडर करूंगा, आप यहां पे भी ले सकते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपको जो रेशियो गिवन है, आपको जो रेशियो गिवन है उसको यहां पे एक बार लिख लो। Cos theta is equals to, in this triangle हमें पता है, in triangle ABC, in triangle ABC, angle ABC कितना है बेटा, 90 डिग्री है। तो यहां से अगर मैं cos theta, cos theta given है ना, तो मैं cos theta की वैल्यू फाइंड आउट कर रहा हूं। cos theta क्या आएगा, opposite upon, sorry adjacent upon hypotenuse आएगा ना। cos theta होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, तो यहां पे आएगा बेटा BC upon AC, clear. But अब यहां पे हमें तो गिवन है cos theta is equal to हमें गिवन है कितना है बेटा, 35 बाय 37, ठीक है। cos theta हमने फाइंड आउट किया तो हमें BC अपॉन AC मिला sides के टर्म्स में, बट हमें उसकी वैल्यू गिवन है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है, ये भी cos theta की वैल्यू है, ये भी cos theta की वैल्यू, वैल्यू है, मतलब ये दोनों रेशियोज इक्वल है, ऐसा मैं बोल सकता हूं ना। Therefore BC upon, therefore BC upon AC will be equals to 35 by 37। ये क्लियर है बेटा, BC upon AC equal to क्या आया, 35 बाय 37 यहां पे आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, देखो तो यहां से यार मुझे एग्जैक्टली बीसी कितना है पता चलेगा क्या, बीसी इक्वल टू 35 ऐसा बोल सकता हूं क्या मैं? नहीं बोल सकता हूं, ये तो रेशियो है। बीसी 35 रहेगा तो एसी 37 रहेगा, मतलब उसके मल्टीपल में ही रहेगा, तो एग्जैक्टली 35 नहीं बोल सकते। तो यहां पे एक काम करते हैं फिर, let Common multiple. तो ऐसे केस में हम क्या करते बेटा, कॉमन मल्टीपल लेते, let common multiple be k। So therefore BC equal to यहां पे कितना आएगा, BC तो 35 के मल्टीपल में रहेगा, तो BC is equal to आएगा बेटा 35 k and AC is equal to कितना आएगा 37 k। Clear? तो यार BC और AC की हमें वैल्यू मिल गई, BC कितना आया बेटा 35 के और AC कितना आया 37 के। यार राइट एंगल ट्रायंगल में अगर हमें दो sides पता है तो थर्ड साइड हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं? बोला था मैंने प्रीवियस क्लास में, बाय यूजिंग विच थ्योरम। फटाफट चैट बॉक्स में लिखो, by using which theorem, Pythagoras theorem, right. दो sides पता है तो थर्ड साइड फाइंड आउट करने के लिए we can use Pythagoras theorem. So therefore यहां पे लिखेंगे बेटा, therefore we can write here, therefore AB square plus BC square is equal to AC square. तो this is Pythagoras theorem. तो AB square की वैल्यू हमें पता नहीं है, BC square कितना है 35k और AC square कितना है बेटा 37k का होल स्क्वायर। यहां तक क्लियर है। अब एक काम करते हैं, AB square हमें फाइंड आउट करना है, मतलब AB find out करना है, थर्ड साइड हमें फाइंड आउट करनी है। तो क्या होगा बेटा, ये 37k का होल स्क्वायर और ये उधर जाके माइनस होगा, तो ये आएगा बेटा 35k का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहां पे इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, then बाद में सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, बट एक आइडेंटिटी भी है जो कि इसको सिंपल बना सकती है। कौन सी आइडेंटिटी फटाफट बताओ, a square minus b square. तो वो आइडेंटिटी अगर यूज करेंगे तो उससे क्या मिलेगा, a plus b and in another bracket क्या मिलेगा, a minus b, another bracket में मिलेगा a minus b। यहां पे कौन सी आइडेंटिटी यूज की मैंने, लिख देता हूं a plus b and then second is a minus b that is equals to a square minus b square, ठीक है। तो देखो 37 प्लस 35 कितना होता है बेटा, 37 plus 35 will be equals to 72, this is equals to 72k and then second bracket में क्या आएगा 2k, right. तो 72 into 2 will be equal to 144 and k into k is k square, मतलब AB square equal to क्या मिल रहा है 144 k square. तो यार इसका अगर स्क्वायर रूट लेंगे तो 144 का स्क्वायर रूट क्या आता है 12, और k square का क्या आएगा k आएगा, मतलब AB is equals to 12k and the reason will be taking square root. तो यहां पे लिखेंगे बेटा हम taking Square root. Clear? तो ए बी की वैल्यू भी हमें मिल गई यार, ए बी की वैल्यू हमें कितनी मिल गई बेटा, 12 की। ये हमने बाद में फाइंड आउट की, इसलिए इसको हाईलाइट करके रखता हूं, ठीक है। अब यार ट्रायंगल के तीनों भी साइड्स हमें पता है, अब हमें कोई भी रेशियो पूछो हम बता सकते हैं। अगर ट्रायंगल के तीनों भी sides पता है तो हम कोई भी रेशियो बता सकते हैं अब, राइट। तो क्या क्या पूछा था आपको, साइन पूछा था और टैन पूछा था, तो बिल्कुल बता सकते हैं एकदम आराम से हम साइन और टैन के रेशियो के वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो साइन थीटा क्या होता है, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। तो यहाँ पे अपोजिट कौन है, ए बी। अपोजिट कौन है बेटा, ए बी। हाइपोटेनस कौन है यहाँ पे, ए सी है। तो ए बी की वैल्यू क्या है, 12 के। ए सी की वैल्यू क्या है, 37 के। तो के के कैंसिल होगा तो आंसर क्या आएगा, 12 बाय 37, खत्म, राइट। सिमिलरली यार टैन थीटा क्या होगा, टैन थीटा होता है सर अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो अपोजिट कौन है, ए बी, एडजेसेंट कौन है, बी सी। तो A B upon B C means it is 12 K upon 35 K। तो के के कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा, 12 अपॉन 35, खत्म, है ना। जो रेशियोज हमें फाइंड आउट करने के लिए बोले थे वो साइन थीटा और टैन थीटा हमने फाइंड आउट कर दिया। क्लियर बेटा? तो ट्रायंगुलर मेथड आपको समझ में आया होगा। सिंपली क्या करना है, मैं फिर से एक बार रिवाइज कर देता हूं। सबसे पहले आपको जो रेशियो दिया है उसी रेशियो की आपको यहाँ पे वैल्यू फाइंड आउट करके रखनी है sides के टर्म्स में, ठीक है। फिर ये दोनों को इक्वल करना है, फिर यहाँ से आपको कॉमन मल्टीपल लेके जो दो sides आपको मिल सकती है वो फाइंड आउट करो। फिर दो sides अगर पता है तो Pythagoras theorem से थर्ड साइड फाइंड आउट कर लो। तीनों भी sides अगर मिल जाती है तो फिर तो कोई भी रेशियो हम फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर बेटा? तो ये हो गई first method. Now second method, ठीक है। सेकंड मेथड देखो क्या है, मेथड टू। तो ये है आइडेंटिटी का यूज करके, ठीक है। ये ट्रायंगुलर मेथड है और ये मेथड टू जो है वो है आइडेंटिटी का यूज करके, ठीक है। So this is method one, this is method two. अब मेथड टू में यार सिंपल, मुझे तो मेथड टू सिंपल लगती है, आइडेंटिटीज यूज करके फटाफट आंसर आ जाते। देखो आपको कॉस दिया है, ठीक है, तो आपको साइन और टैन फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखो मैं यहां पे लिखूंगा cos theta is equal to 35 by 37, equation number one, ठीक है। We know that, हमें आइडेंटिटी पता है ना बेटा, आइडेंटिटी हमें पता है। We know that sin square theta plus cos square theta equal to 1. We know that sin square theta plus cos square theta equal to 1, है ना। ये तो आइडेंटिटी है, यार यहाँ पे मुझे कॉस पता है तो फाइंड आउट क्या कर सकता हूं मैं, साइन फाइंड आउट कर सकता हूं ना। तो फिर यहां से sine square theta equal to अलग कर लो, तो sine square theta equal to क्या आएगा, one minus cos square theta. अब तो सिंपल ना, कॉस की वैल्यू आपको पता है, पुट कर दो यहाँ पे one minus, so this is thirty five by thirty seven का स्क्वायर। तो क्या होगा ये वन माइनस थर्टी फाइव का स्क्वायर डिवाइडेड बाय थर्टी सेवन का स्क्वायर, बराबर ना, सेपरेट कर दिया। अब करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, अब तो सिंप्लीफिकेशन वाला पार्ट है, ठीक है। तो थर्टी सेवन स्क्वायर ऊपर जाएगा, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा ना, फिर यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन है, तो ये माइनस थर्टी फाइव का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय क्या आएगा, थर्टी सेवन का स्क्वायर। ये समझ में तो आ रहा है ना, देखो ये thirty seven into one, thirty seven का स्क्वायर, ये थर्टी फाइव का स्क्वायर और ये थर्टी सेवन का स्क्वायर। अब ऊपर फिर से A square minus B square लगा देते, तो A square minus B square लगाएंगे तो हमें पता है क्या आएगा ऊपर, यहां पे हमने किया है ना already, thirty seven plus thirty five, thirty seven minus thirty five और डिवाइडेड बाय थर्टी सेवन का स्क्वायर। तो ऊपर क्या आएगा, ये आएगा seventy two into two divided by thirty seven का स्क्वायर। तो फिर से एक बार यहाँ पे थोड़ी सी जगह एडजस्ट कर लेता हूं मैं। हम्म, अब देखो क्या होगा आगे, ये तो वन फोर्टी फोर आएगा, so that is equals to one forty four divided by thirty seven का स्क्वायर। तो मैं पूरा लिखता हूं इधर, ये क्या है, sine square theta, so therefore sine square theta is equals to one forty four divided by thirty seven का स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना, ये सेवेंटी टू इंटू टू क्या है, वन फोर्टी फोर। वन फोर्टी फोर को मैं कैसे लिख सकता हूं, ट्वेल्व का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय थर्टी सेवन का स्क्वायर। अब sine square theta is equal to twelve square upon thirty seven square है, दोनों साइड से स्क्वायर रूट लेंगे तो ये स्क्वायर रूट गायब और ये भी स्क्वायर रूट गायब, तो यहां पे हमें मिलेगा बेटा sine theta is equal to क्या आएगा, twelve upon thirty seven. Cross check करो, sine theta is equal to twelve upon thirty seven. दोनों मेथड से आंसर सेम है, दोनों भी मेथड से आंसर सेम है। तो कॉस थीटा दिया था, साइन थीटा हमने फाइंड आउट कर लिया, अब बस टैन थीटा फाइंड आउट करना है। तो टैन थीटा कैसे फाइंड आउट करेंगे, कौन बता सकता है, चैट बॉक्स में बता दो फटाफट। अगर आपके पास साइन भी है कॉस भी है तो टैन कैसे फाइंड आउट करेंगे? कुछ रिलेशन देखा था क्या हमने? यस देखा था। क्या रिलेशन था वो? टैन थीटा क्या होता है यार, sine theta upon cos theta, खत्म, राइट। तो कहां पे करते हैं, जगह है कहीं पे, चलो जगह ढूंढ ही लेते हैं अभी, देखो यहीं पे करते, थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे। Tan theta is equal to क्या होता है बेटा, tan theta is equal to होता है sine theta upon cos theta, है ना।
तो बस डिवाइड कर दो। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या है बेटा, साइन थीटा इज, यहाँ पे भी देख सकते हैं twelve upon thirty seven, cos theta is thirty five upon thirty seven. तो ये thirty seven thirty seven cancel, तो ये ट्वेल्व साइन का ऊपर आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व बाय थर्टी फाइव, तो देखो twelve by thirty five correct है। तो यहाँ पे आंसर आया बेटा हमारा ट्वेल्व बाय थर्टी फाइव। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कंजेस्टेड हो गया बट समझ में आया होगा, हमारा ऑलरेडी मेथड फर्स्ट से आंसर आ गया है, बस यहाँ पे हमें क्रॉस चेक करना था। तो tan थीटा का फॉर्मूला लगा दिया, sine theta upon cos theta, same answer आया ट्वेल्व बाय थर्टी फाइव, देखो ट्वेल्व बाय थर्टी फाइव। क्लियर बेटा? तो वो जो पूरा टेबल था, ये पूरा का पूरा टेबल, इसमें मैंने आपको ये बता दिया, ठीक है। तो ये दोनों मैंने फाइंड आउट करके बता दिए। अब साइन अगर दिया है तो कॉस और टैन आपको करना है, ये सब बाकी का आपको करना है, ठीक है। तो I hope सबको क्लियर होगा और सब लोग अभी ये पूरा का पूरा टेबल कंप्लीट करेंगे। ये टेबल आपको कंप्लीट करना है, मैंने एक आपको बता दिया और दोनों भी मेथड से बता दिया। ये टेबल कंप्लीट करेंगे तभी आपको इस पूरे कॉन्सेप्ट पे कॉन्फिडेंस आएगा। तो I hope आप सब लोग इसको कंप्लीट करेंगे, मुझे आप पे भरोसा है। मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया, दोनों भी मेथड से बता दिया। तो रिमेनिंग पार्ट जो है आपको करना है बेटा, कर सकते हैं ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं वो जो ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल देखा था ना मैं, वैल्यूज 30, 45, 60, 90, 0 डिग्री, अलग अलग रेशियोज के अलग अलग एंगल पे वैल्यूज क्या होते हैं, उनको यूज करके हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। बड़ा ही सिंपल है यार, देखो फाइंड द वैल्यू ऑफ, क्या बोल रहा है, 5 साइन 30 प्लस 3 tan 45। तो यार आपको साइन 30 की वैल्यू तो पता होगी ना, साइन 30 की वैल्यू होती है सर हाफ, है ना, टेबल चेक करो एक बार। tan 45 की वैल्यू होती है सर 1। तो देखो कितना इजी है, अगर वैल्यूज आपको लर्न है ना तो बहुत ही सिंपल है यार ये। तो five by two plus three, cross multiply करो, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब one, five into one five plus two into three six divided by two into one two, तो ये कितना आएगा बेटा इलेवन बाय टू आएगा। Five plus six is eleven, eleven by two खत्म, एकदम सिंपल है ना। तो ये, ये इस टाइप का क्वेश्चन है ना बेटा, ये डिपेंड करेगा आपको, वो जो वैल्यूज अगर लर्न होंगे तो बहुत इजी है, अगर वैल्यूज आपको लर्न है तो, लर्न नहीं है तो आप ये अटेम्प्ट ही नहीं कर सकते, इसलिए वो वैल्यूज सबको लर्न होनी चाहिए। और मैंने ट्रिक भी बता दी थी आपको, तो उस ट्रिक का यूज करके आप ये वैल्यूज यहाँ पे पुट कर सकते हैं और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो वंस अगेन क्या बोल रहे हैं बेटा, four by five, okay, then tan square sixty है प्लस थ्री साइन स्क्वायर सिक्सटी है, तो four by five as it is, tan square sixty, तो tan 60 की वैल्यू क्या होती है बेटा, tan 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री, टेबल चेक करो, tan 60 की वैल्यू क्या है रूट थ्री, तो tan स्क्वायर है तो रूट थ्री का स्क्वायर कर दिया, ये three as it is. Sine 60 का स्क्वायर है वो, साइन 60 की वैल्यू क्या होती है, साइन 60 की वैल्यू होती है root three by two, sine 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाय टू।
तो फोर बाई फाइव और ये रूट थ्री का स्क्वायर तो थ्री आएगा और this is three, root three का स्क्वायर थ्री आएगा और ये आएगा फोर, राइट। तो अब मल्टीप्लाई करो, four into three twelve, so this will become twelve by five and this will become nine by four. Clear बेटा? अब क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये होगा twelve into four forty eight, five into nine forty five divided by five into four twenty. तो आगे इसको कंटिन्यू करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, ये five plus eight thirteen, carry one, four four eight plus one nine, ninety three by twenty is the final answer. ठीक है, सो देयरफॉर यहाँ पे फाइनल आंसर क्या आएगा बेटा, नाइनटी थ्री बाय ट्वेंटी। ठीक है, इसको मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर दिया तो हमारा आंसर आता है बेटा यहाँ पे ninety three by twenty. I hope सबको क्लियर होगा। बस यार वैल्यूज ही पुट करने हैं और उसको सॉल्व करते जाना, आपको आंसर मिलते जाएंगे। अब देखो फिर से एक question, find the value of two sine thirty. तो मैं पूरा क्वेश्चन एज इट इज एक बार लिख देता हूं, two sine thirty plus cos zero plus three sine ninety. Clear? तो टू साइन थर्टी, साइन थर्टी का मतलब क्या होता है बेटा, वैल्यू क्या है उसकी one by two. Cos zero क्या होता है, cos zero is one, and three sine ninety क्या होता है, साइन नाइनटी भी वन होता है, कॉस जीरो वन है, साइन नाइनटी भी वन है। तो इज इक्वल्स टू आएगा, this is two two cancel, तो one plus one plus three, तो one plus one two plus three five, तो final answer is five. Clear? Easy एकदम, एकदम easy peasy. Find the value of tan 60 upon sin 60 plus cos 60। तो देखते हैं यार tan 60 की वैल्यू क्या है, चलो इसी को मैं कंटिन्यू करता हूं। tan 60 की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री होती है सर। sin 60 की वैल्यू क्या होती है, root three by two. Cos 60 की वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू, राइट। अब क्या करें, अब यहां पे डिफिकल्टी होती है स्टूडेंट्स को, तो इसको सिंपल बनाएंगे। देखो ये टू टू डिनोमिनेटर में कॉमन ले लो ना, ठीक है, टू टू डिनोमिनेटर में हम कॉमन लेंगे तो ये रूट थ्री और प्लस वन ऊपर एडिशन होगा, राइट। अब ये कॉन्सेप्ट बड़े ध्यान से सुनो बेटा, है ना, अब ये कॉन्सेप्ट बड़े ध्यान से सुनना है आपको। ये इस टाइप का है, a divided by B by C, मतलब बड़ा डिवीजन यहां पे है, तो इसको हम सिंपल कैसे करेंगे, देखो हाँ ये बड़ा डिवीजन यहां पे, तो ए डिवाइडेड बाय और इधर है बी बाय सी। समझ में आ रहा है बेटा? तो अब ये जो डिवीजन है बेटा, इस डिवीजन को मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये रेसिप्रोकल हो जाएंगे, तो सी ऊपर जाएगा बी नीचे आएगा, मतलब ए इंटू सी होगा और डिवाइडेड बाय बी रहेगा। तो यहाँ पे सी कौन है, this is A B C, तो ए इंटू सी होगा, मतलब क्या आएगा बेटा टू रूट थ्री और divided by root three plus one, this is the answer. ठीक है, मैं फिर से एक बार बताता हूँ, मुझे पता है यहाँ पे प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट्स को। देखो इसको मैं और आसान करके बताता हूँ। अब देखो यार ये बड़ा, इसके ये कंप्लीट डिवीजन है और इसके नीचे ये है, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, ये रूट थ्री को एज इट इज रखता हूं और डिवीजन जो लाइन है नहीं इसको ऐसे करता हूं, चलेगा ना, ये डिवीजन, और फिर क्या आएगा उसके डिवीजन में, रूट थ्री प्लस वन है, और डिवाइडेड बाय क्या है टू, ठीक है। तो अब ये रूट थ्री, ये डिवीजन को मैं करता हूं मल्टीप्लीकेशन, तो ये ऊपर जाएगा टू और नीचे कौन आएगा रूट थ्री प्लस वन, ठीक है। तो हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा बेटा, two root three divided by root three plus one. I hope सबको क्लियर होगा। Final answer is two root three divided by root three plus one, ठीक है। लगे तो इधर लिख दो, that is equals to two root three divided by root three और यहां पे आएगा प्लस वन। क्लियर? ये दोनों मल्टीप्लाई होगा और ये डिवीजन में रहेगा। I hope सबको क्लियर होगा। ये एक बार लिख लेना कि यही सेम कॉन्सेप्ट यूज किया हमने वहां पे सॉल्व करने के लिए, ठीक है बेटा, समझ में तो आ रहा है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या बोल रहा है, if sine theta is equal to four by five then find cos theta. अब इस क्वेश्चन को हम दोनों भी मेथड से कर सकते हैं, ये तो सेम है जैसे मैंने टेबल सॉल्व किया था ना वैसा ही है, बट इसको मैं आइडेंटिटी से फटाफट सॉल्व करके बताता हूं। देखो आपको साइन थीटा दिया है, कॉस थीटा फाइंड आउट करना है, राइट। तो हम क्या लिखेंगे बेटा यहाँ पे, we know that एक रेशियो अगर आपको दिया है और बाकी के रेशियोज फाइंड आउट करने हैं तो आप ट्रायंगुलर मेथड से भी कर सकते हैं या फिर आइडेंटिटी से भी कर सकते हैं। तो इसका रीजन आएगा बेटा आइडेंटिटी, ठीक है। यहाँ पे आपको साइन थीटा गिवन है तो हम क्या करेंगे फिर यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। Cos square theta is equal to one minus sine square theta, so this is one minus sine square theta, मतलब साइन थीटा की वैल्यू तो फोर बाई फाइव है तो ये आएगा फोर बाई फाइव का स्क्वायर, तो this is sixteen by twenty five. तो अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, twenty five into one twenty five, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन, तो twenty five minus sixteen by twenty five. तो अब देखो क्या होगा, so this is cos square theta, cos square theta is equal to twenty five minus sixteen is nine, so nine by twenty five. तो यहां पे बेटा कॉस थीटा क्या आएगा, स्क्वायर रूट अगर लेंगे तो this is three by five, खत्म, है ना। तो यहाँ पे रीजन लिखेंगे हम taking square root, this is final answer, cos theta is equal to three by five. Clear? सबको क्लियर है, सबको समझ में आया कि आइडेंटिटी का यूज करके हमने ये कैसे फाइंड आउट किया? I hope सबको क्लियर होगा। और आज हमने जितना भी पढ़ा है वो सबको एकदम क्रिस्टल क्रिस्टल क्लियर होगा। तो फटाफट चैट बॉक्स में लिख दो कि यस सर क्रिस्टल क्लियर। तो बेटा आज की क्लास में हमने डिस्कस किया relation among trigonometric ratios, then trigonometric ratios for standard angle, important equations in trigonometry और प्रैक्टिस सेट 8.2 के क्वेश्चंस भी आज की क्लास में हमने कंप्लीट कर दिए। तो चलो बेटा यहां पे हम रुकते हैं। So bye bye, take care, have a nice day.